जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, जो बच्चे यूट्यूब को देख के आ रहे हैं, चाहे जैसे भी हो, अपने दोस्तों को बताइए, फ्रेंड को बताइए, आपको सिर्फ मात्र 125 और 125 यानी 249 रुपीस का, मेरी भी पहल यही है। मेरा हेलो स्टूडेंट, आज आपके सामने मैं आया हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट लेके और बहुत ही इंपॉर्टेंट, लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और बहुत ही आपके लिए एक गुड न्यूज़ कह लो, अनाउंसमेंट कह लो, या फिर मेरा एक मन की इच्छा है जो मैं करना चाहता हूँ उसके लिए। मैक्सिमम बच्चे, काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं और जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है बच्चों को। एक तो आपका फ़ी जो है बहुत कॉस्टली रहता है वहाँ पे। नंबर दो, आपका स्टेट से आपके घर के आसपास कोचिंग सेंटर नहीं होता तो भी काफ़ी सारे बच्चे जो करना भी चाहते हैं वो नहीं कर पाते। ये बहुत बड़ी समस्या है। जैसे कि आप सब जितने भी कॉमर्स के बच्चे हैं और इनफैक्ट अगर कोई आर्ट्स का भी देख रहा हो तो आपने देखा होगा कि मैं यूट्यूब पे सारी क्लासेस आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ कॉमर्स की। मेरी कोशिश यही है कि मैक्सिमम बच्चा, हाँ कमेंट का जल्दी स्पीडली रिप्लाई कर नहीं पा रहा, लेकिन वो भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट अब हो जाएगा और भी सारी क्लासेस मैं लगा रहूँगा आपके साथ बीकॉम में। तो मैंने ऑब्ज़र्व किया, काफ़ी टाइम से वीडियो नहीं आ रहा था तो मैंने ऑब्ज़र्व किया, मैं गया हुआ भी था और काफ़ी टाइम से वीडियो भी नहीं आ रहा था, तो नोटिस कर रहा था, मैं बड़ा परेशान था इस बात को लेके कि भाई कुछ तो किया जाए, कुछ तो किया जाए। तो मैंने देखा रूरल एरिया के अंदर, गांव के अंदर हालात ऐसे हैं कि देखो, एक चीज़ है कि न्यूज़, एक चीज़ है डेटा और एक चीज़ है कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, मैं उन चीज़ों पे नहीं जाता, ग्राउंड लेवल की बात करते हैं। आज भी हमारी एजुकेशन सिस्टम जो है ना, एजुकेशन सिस्टम को छोड़ देते हैं हम, हमारी खुद की जो एजुकेशन है ना उतनी बेहतर नहीं है। और नहीं होने का क्या रीज़न है, हमें वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं मिल पा रहा है। और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन क्यों नहीं मिल पा रहा है, उसके बहुत सारे बैरियर्स है, बहुत सारे रीजंस है। नंबर वन, सबसे पहले तो बैरियर आ जाता है फाइनेंस, बच्चों को काम करना पड़ता है, जॉब पे लगना पड़ जाता है। नंबर दूसरा, एक स्टेट से दूसरे स्टेट, स्पेशली उन गर्ल्स के लिए कहना चाहूँगा जो अपने गांव में और रूरल एरिया में पढ़ रही हैं, वो अगर एक दूसरे स्टेट में उसके पेरेंट्स डरते हैं, और ये ठीक भी है क्योंकि वो एक तरीके स्केर्ड रहते हैं कि मेरा बच्चा दूर जाएगा तो आज का टाइम का माहौल का कुछ नहीं कहा जा सकता, तो उसके अकॉर्डिंग वो डर रहता है। तो उस जो बच्ची टैलेंटेड है, जो गर्ल्स टैलेंटेड है वो रह जाती है, बॉयज़ नहीं जा पाता। और दूसरा सबसे बड़ा रीज़न होता है बाहर जाने के, पढ़ने के बाद शायद पता नहीं क्या हो, बच्चे की संगति भी थोड़ी सी अच्छी मिले या ना मिले, सारी चीज़ों को लेके पेरेंट्स और माता पिता बहुत डरते हैं।
उसी चीज़ को सॉल्व करने के लिए हम आपके सामने आए हैं और उसको कैसे सॉल्व किया जाए, एक छोटी सी मेरी कोशिश है, आप सबों को ठीक लगे तो आप इस कोशिश में डेफिनेटली पार्टिसिपेट करिएगा। और एक्चुअल ऐसा नहीं कि जो मैंने बोला है सिर्फ बोलने वाली बात ही है, इसको इम्प्लीमेंट भी करेंगे। आपके चाहे कोई भी जॉब हो, आपके मैं जॉब की बात करूं, चाहे आपका एसएससी का कोई भी जॉब हो, चाहे सीजीएल वैसे इसी का पार्ट है, चाहे दिल्ली पुलिस में जो दिल्ली में है, चाहे यूपी पुलिस में है, चाहे बीपी में बी, बिहार पुलिस में हो, कोई भी जॉब हो किसी भी तरीके का, चाहे railway हो आपका, चाहे railway हो, और भी बहुत सारे जॉब्स हैं, NTPC है railway के अंदर, और आरआरबी बैंक का हो, सारे जॉब की प्रिपरेशन के लिए हम लेके आए हैं। और हर चीज़ के लिए अभी हमने इनिशियली स्टेज पे जो टीचर्स को हमने रखा है, टीचर्स के साथ ही हम काम कर रहे हैं। और मैंने कोशिश करी है, मैंने काफ़ी सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट को देखा कि वो करवा रहे हैं और बहुत अच्छा कर रहे हैं। जैसे कि अभी पटना के अंदर भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट खुल गए हैं जो एक नॉमिनल प्राइस पे। मैं काफ़ी टाइम से रिसर्च कर रहा था कि हाँ सर ये नॉमिनल प्राइस फ़ीस क्या रखनी चाहिए। फ़ीस देखिए, अगर मैं कई बार दिल्ली के अंदर जो रहते हैं या मुंबई में रहते हैं, जो पेरेंट्स बहुत ज़्यादा जिनकी फैमिली का फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत अच्छा ठीक है, उनके लिए हज़ार रुपये भी कोई बात नहीं और दस हज़ार रुपये भी कोई बात नहीं है। ऑफलाइन कोचिंग की फ़ीस आज के टाइम पे दिल्ली के अंदर मैं बात करूँ, मैं दिल्ली से ही पढ़ाऊँगा, तो दिल्ली की अगर मैं बात करूँ तो दिल्ली में मुखर्जी नगर सबसे बड़ा हब है, तीस तीस हज़ार रुपये फीस हो चुकी है। बच्चा जाता है बहुत उम्मीदों के साथ, जाने आने का ट्रेवल तीस मान के चलिए वो चालीस हज़ार कब पहुंच जाता है पता ही नहीं चलता। उसके बाद भी बच्चा बहुत एक तरीके से देखिए, एक होना कि हमारे माइंड अगर फ्री होना तो हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। हमारे चालीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दिया, इन्वेस्ट करने के बाद हमारे माइंड में क्या आ रहा है, यार पैसे लग गए, अगर पास नहीं होंगे तो घर वाले बोलेंगे। तो एक ना पास आप होंगे डेफिनेटली आप क्वालिफाई करेंगे, लेकिन ये जो प्रेशर है ना ये कहीं ना कहीं आपको रोक देता है। मैंने बहुत चीज़ें देखी, बहुत चीज़ें समझा, और देखिए जैसे कि मैंने देखा कि यहाँ के फैमिली की बात करूँ तो इतने एक्टिव हैं कि अपने बच्चों को पढ़ाना है, खुद खाना नहीं खाएंगे लेकिन बच्चों को पढ़ाने के लिए बहुत एक्टिव है। उनका एक ही उम्मीद है कि जैसे कि हमारा बच्चा पढ़ ले तो हमारे दुख के साथ बच्चे का फ्यूचर जो हमने बियर किया है वो बच्चा बियर ना करे। आप देख सकते हैं जैसे कि इन माँ को देखिए, माता जी को देखिए, अपने बच्चे को एक ये क्या है आपने देखा होगा जिसमें से पानी आता है कहीं ना कहीं पे, वो पाइप टाइप का रहता है, वहाँ रह रही हैं, इनकी बच्ची है, इनको ये तैयार कर रही है कि स्कूल जाएगी और एक दिन यही उम्मीद में है कि ये कहीं ना कहीं इनको एक दिन अच्छे से जॉब और अच्छे से नौकरी लगेगी इनकी बेटी को, और, इन, और इनकी लाइफ तो कट गई, इनके बच्चों की लाइफ बेहतर हो। तो इतने अच्छे इनके मान के चलते हैं, एक हर एक माता पिता का विजन रहता है हर एक बच्चे के लिए। तो इसीलिए हमने सोचा कि अब दिक्कत क्या आएगी कि इन बच्चे ने सर वो मेहनत भी किया, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट देखता हूँ टेंथ के अंदर 90% या ट्वेल्थ के अंदर 90% या ग्रेजुएशन में एकदम टॉपर थे, फाइनेंशियल पोजीशन की वजह से वो रुक जाते हैं, कहीं फील्ड में जॉब कर रहे हैं, कहीं कहीं जॉब करने लग गए और उसकी वजह से उनका टैलेंट मारा जाता है। मैं तो कहता हूँ यहाँ पे हर एक बिल गेट्स, इतने सारे बिल गेट्स बोल रहा हूँ, आप बोलते हो ना एलन मस्क, भारत में ही बहुत सारे एलन मस्क हैं, लेकिन उनको एलन मस्क बनने नहीं दिया जा रहा किसी भी रीजन की वजह से, चाहे वो उनकी खुद की फाइनेंशियल पोजीशन वीक हो, चाहे वो कोई आसपास की दिक्कतें हो। तो मैं, आप दूसरों को देखते हैं, आप देख सकते हैं कि एक बार में बच्चा पढ़ना चाहे तो कितना पढ़ सकता है। तो मैं आपके सामने जो कोर्सेज के प्राइजेस वगैरह है, सारी चीज़ें आनंद सर आपको करवाएंगे। मैं आपको कमिटमेंट कर रहा हूँ मैथ्स और रीजनिंग को लेके, सिर्फ मैथ्स रीजनिंग। देखो मैंने सिर्फ उन्हीं सब्जेक्ट को चूज़ किया जो सब्जेक्ट बेस्ट से बेस्ट डिलीवर हो पाए और बिल्कुल बेस्ट प्राइस पे डिलीवर हो पाए। तो मैथ्स और रीजनिंग के लिए आनंद सर को मैंने रखा हुआ है और आनंद सर आपको करवाएंगे मैथ्स और रीजनिंग, जो कि मुखर्जी नगर में पिछले 10 सालों से पढ़ा रहे हैं। और मुखर्जी नगर मेरे हिसाब से हर एक बच्चा जानता है लगभग लगभग कि मुखर्जी नगर पे जो टीचर्स हैं उनका पढ़ाने का वे, पढ़ाने का टीचिंग स्टाइल, बाकी डेमो में आपको मिलेगा। इसी के साथ अभी वो डेमो भी अपना देंगे और वो सारी बातों को बताएंगे। फीस कितनी रखी जाए सर, फीस की बड़ी टेंशन हो रही थी, तो मैंने सोचा कि फीस कितनी रखी जाए। दो सब्जेक्ट की बात करें सर, बाकी सब्जेक्ट नहीं होंगे कि बाकी सब्जेक्ट देखो मैं चाह रहा हूं कि बेस्ट प्रोवाइड हो, और बाकी सब्जेक्ट की मैं बात करूं ना तो बाकी सब्जेक्ट के लिए मैंने देखा जैसे जीएस वगैरह के लिए, जनरल नॉलेज के लिए एक खान सर हैं जो कि बहुत अच्छा बेस्ट कर रहे हैं, और मैंने उनको देखा कि बच्चों को जो प्रोवाइड किया जा रहा है वो इतने नॉमिनल फीस में किया जा रहा है, डेढ़ सौ रुपये में पूरा जनरल नॉलेज, और एकदम इस तरीके का कि कह नहीं सकता। तो बहुत सारे टीचर हैं और वो बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो आप, मैं एक चीज़ और भी आपको कहना चाहूँगा, काफ़ी सारे बच्चे की कोशिश ये रहती है कि एक ही जगह सब चीज़ मिल जाए, एक ही जगह। तो ये सबसे बड़ी, मैं बताऊं अपने इंस्टीट्यूट चाहे किसी भी इंस्टीट्यूट का, तो सारी चीज़ें एक जगह कभी अच्छी नहीं मिल पाती। हाँ, हम टीम जरूर तैयार कर लेते हैं, लेकिन टीम और खुद की जिम्मेदारी में अलग होता है। टीम अपने हिसाब से काम करती है, जो हमारे साथ टीचर जुड़ेंगे अपने हिसाब से काम करते हैं, लेकिन हम जो है वो अपने हिसाब से काम करेंगे। तो आप डिफरेंट डिफरेंट टीचर रिसर्च करिए जिनका अच्छा लगे। हर एक डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूट से, हर इंस्टीट्यूट के अंदर एक टीचर बहुत महान होता है जो पूरे इंस्टीट्यूट को लेके चलता है। जैसे जीएस की बात कर लें, जीएस के अंदर खान सर है और उन्होंने उनका इंस्टीट्यूट क्यों चल रहा है, उनके पास मैथ्स की भी फैकल्टी है, बहुत सारी फैकल्टी है, लेकिन वो पूरे चीज़ों को बांध के रखा हुआ है और उनसे बच्चे बहुत लगाव करते हैं। इसी तरीके से जो आनंद सर पढ़ाएंगे वो इंस्टीट्यूट में आएंगे और यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे पढ़ाएंगे। और रिकॉर्डेड लेक्चर की बात करें, अब होता है क्या सर हम मैथ्स में बहुत कमज़ोर हैं किस तरीके से, तो रिकॉर्डेड लेक्चर की मैं बात करूँ तो रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलेंगी आपको, रिकॉर्डेड के साथ आपको लाइव लेक्चर भी मिलेगा डेली, एट टू टेन का क्लासेस रखा गया है आपका, और आपको पढ़ाया जाएगा क्या, मैथ्स और रीजनिंग। अगर मैं मैथ्स और रीजनिंग की बात करूँ तो सर क्या फीस होना चाहिए मैथ्स और रीजनिंग प्लस रीजनिंग का?
तो फीस के मामले में देखा जाए दो सब्जेक्ट्स है सर, फीस, फीस और फीस कितनी होनी चाहिए। मैंने सोचा कि जब ऐसा इंस्टीट्यूट जिनको कि टेंशन ही नहीं है, बच्चे आए ना आए, बहुत सारे इंस्टीट्यूट देखा उन्होंने फीस नॉमिनल रखा हुआ है बच्चों के लिए, तो मैंने भी डिसाइड किया कि जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, जो बच्चे यूट्यूब को देख के आ रहे हैं, चाहे जैसे भी हो, अपने दोस्तों को बताइए, फ्रेंड को बताइए, आपको सिर्फ मात्र 125 और 125 यानी 249 रुपीज़ का। मेरी भी पहल यही है, मेरा एक सपना है कि एक दिन आप जब टीचर, मैं देखो इंडिया घूमा इतना घूमा नहीं क्योंकि मैं लगा रहता हूँ पढ़ाने में, यहाँ टाइम ही नहीं मिल पाता, समय नहीं मिल पाता, लेकिन मेरा एक यही चाह है कि आप सभी बच्चे जब बन जाओगे, अगर आप सभी बच्चे कोई गवर्नमेंट जॉब ले लेगा तो एक दिन ज़रूर बोलेगा कि आप मेरे घर पे आइए और आने के बाद हमारे साथ बैठिए, हमारे स्टेट में आइए। मेरा बस ये सपना है कि मैं जब जाऊं तो मेरी फैमिली वहां पे हो, मैं अगर गुजरात जाऊं तो गुजरात में मेरी फैमिली हो, बिहार जाऊं तो बिहार में मेरा कोई परिवार हो जो कि मुझे बुला रहा है, यूपी जाऊं तो यूपी में मेरा कोई परिवार हो। बस मेरा एक यही विजन लेके मैं चल रहा हूं। और मैंने प्राइस रखा वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़। सर ये वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ क्या है? ये सर एक साल का फी है और एक साल तक आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी। हाँ, जो बच्चा ये वीडियो लेट देखेगा, बाद में देखेगा, तो जितनी क्लासेस हो चुकी हैं वो सारी रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगी आपको। डाउट के लिए आपको बिल्कुल सपोर्ट मिलेगा सर का, सर का पर्सनल नंबर भी दे दिया जाएगा, जिससे कि आप सर से डाउट WhatsApp पे या फिर टेलीग्राम पे पूछ सकते हो। पूरी चीज़ें सिस्टम तैयार की जा रही है। तो बाकी सारी 125 क्या सर पूरे साल? हाँ बिल्कुल, एक साल का। देखिए मैथमेटिक्स के अंदर बहुत सारे बच्चे हैं जो बहुत ब्रिलियंट है और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि बहुत ही ब्रिलियंट नहीं है, तो उनके लिए बिल्कुल बेसिक से जीरो से स्टार्ट होगा। जीरो से हम आपको जो टीचर्स जो हैं वो ये सिखाएंगे कि वन प्लस वन जो होता है वो टू होता है, बिल्कुल जीरो लेवल से की मैं बात कर रहा हूँ, और पूरी मैथ्स कराएंगे। और इसके अंदर एडवांस मैथ्स भी इंक्लूडेड है और जनरल मैथ्स भी इंक्लूडेड है, सब कुछ इंक्लूडेड है। मैथ रीजनिंग में चाहे बैंक का बच्चा हो, कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। लाइव क्लासेस है। सर कैसे जॉब लगेगी? काफ़ी सारे बच्चे गलती कर देते हैं ये कि सर फॉर्म निकल गया भर लेते हैं। नहीं, आपको ना एक साल तैयारी करनी पड़ेगी, एक साल से लेके सात महीने आठ महीने तैयारी करनी पड़ेगी। मैं उन बच्चों को भी जानता हूँ जिन्होंने तीन महीने में भी मैं भी तैयारी किया है। और आप कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि काफ़ी चार चार पाँच साल, एक साल आप डट के तैयारी करिए और स्लो करिए, स्लो स्टडी एंड विन का एक मान लेते हैं कि आपको पता ही है कि क्या कहा भी जाता है कि स्लो करें स्टडी और फिर जीत जाएं आप। स्लो स्टडी करिए, एक साल तक करिए और अच्छे से करिए। सारे टॉपिक्स कवर कराए जाएंगे, सारे नोट्स, सारे पीपीटी।
जो मुखर्जी नगर में पढ़ाया जा रहा था बिल्कुल सेम क्वालिटी आपको डिलीवर किया जाएगा। लाइव क्लासेस है, आप लाइव क्लासेस में डेली जुड़ें, उससे क्या होगा, उससे बेनिफिट होगा कि आप रेगुलर रहेंगे। अगर आपने छुट्टी मान लेते हैं, लाइव क्लास में कर लिया, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देख लेंगे तो रह जाएगा। लाइव क्लास में आप टीचर से भी जुड़ेंगे, टीचर से क्वेश्चन पूछेंगे, आपकी डाउट बाद के कंसेप्ट ही नहीं रहेगा। नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड क्लास में फिर बच्चे नहीं पढ़ते हैं, मैंने देखा है। सर अनलिमिटेड व्यू रहेगा, लाइफ टाइम वैलिडिटी रहेगी आपकी। आप जब तक पास नहीं हो जाती, हमारी जिम्मेदारी ये नहीं है कि आपको अभी लिया जाए, जब तक आप क्लियर नहीं कर लेते तब तक हमारी जिम्मेदारी रहेगी कि आपके साथ बने रहें, लास्ट तक रहेगा, लाइफ टाइम की वैलिडिटी। और सर इसके अंदर मैथ्स रीजनिंग बताया, चाहे बैंकिंग का हो, आईबीपीएस का हो, आरआरबी का हो, चाहे कोई बच्चा एसबीआई की तैयारी कर रहा हो, कोई भी तैयारी कर सकता है। सारी चीज़ों के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। हमारा एप्लीकेशन जैसे कि शिक्षा धाम काफ़ी बच्चों ने तो डाउनलोड भी करा हुआ है, तो जाइए लिंक के ऊपर। और डेमो क्लासेस हमारी कोशिश रहेगी कि यूट्यूब पे भी आपको डेमो कुछ प्रोवाइड कर दिया जाए। सर यूट्यूब पे आप क्यों नहीं डाल देते क्लासेस को, यूट्यूब पे भी डालेंगे। अभी सर जो है उनका एक एग्रीमेंट है कुछ दिनों के लिए और वो कहीं पढ़ा रहे हैं, मैं नेम रिवील नहीं कर सकता उस कोचिंग का, मुखर्जी नगर में ही पढ़ा रहे हैं वहाँ पे, तो इसलिए हम अभी यूट्यूब पे नहीं आ रहे, लेकिन हम अपने एप्लीकेशन पे कोर्स को सोल्ड आउट कर सकते हैं। कुछ इसी तरीके से एग्रीमेंट है। डेफिनेटली आप सब जुड़ेंगे और इन बातों को समझेंगे, डेमो मिल जाएगा आपको और डेमो देखने के बाद आप खुद समझ जाएंगे कि किस तरीके से सर पढ़ा रहे हैं। सारे शॉर्टकट्स जो आप सोचते हैं ना कि मैथ्स मुश्किल है, सारे शॉर्टकट्स कराए जाएंगे। सारे लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिए हैं, सारे एप्लीकेशन के, वेबसाइट के। और हाँ, आपको जो कोर्स है वहाँ पे आपको दिखेगा फोर डबल नाइन रुपीज़ का। आपका जो कोर्स का फोर डबल नाइन मैंने आपका जो कोर्स का प्राइस है मैंने वन ट्वेंटी फाइव का है। नीचे आप कूपन होगा, कूपन कोड अप्लाई कर देना आप, रेफरल कोड होगा, कूपन कोड होगा, और कूपन कोड के अंदर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा हर एक कोर्स के हिसाब से अलग अलग कोर्स। आपको दोनों सब्जेक्ट के लिए मात्र दो सौ पचास रुपए देने हैं। सर कितने टाइम के लिए? पूरे लाइफ टाइम के लिए। तो प्राइस बहुत कम नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं है। उन बच्चों से पूछिए जो कि महीने में पूरे साल में जमा करके दिवाली मनाने के लिए गुल्लक में पैसे जमा करते हैं, उनके लिए भी ढाई सौ बहुत ज़्यादा है। और अगर जो बच्चे एक दिन मैकडी में जाके ढाई सौ रुपये का खा लेते हैं, उनके लिए ढाई सौ रुपये बहुत कम है। तो मैं ये नहीं कह रहा हमारी फ़ीस बहुत कम है और ये भी नहीं कहूँगा हमारी फ़ीस ज़्यादा है। हर किसी बच्चे के हिसाब से, उनकी कैपेबिलिटी के हिसाब से नापा जाता है कि उसकी क्या क्षमता है, उसके हिसाब से फ़ीस है। अगर कोई बच्चा ऐसा हो कि जो बोले कि सर जेन्युइनली हम ये भी अफोर्ड नहीं कर सकते, हम उसे फ्री के free of cost class provide करेंगे, आप बताइए, और उनके कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर लेंगे, स्टेट वेरिफिकेशन कर लेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास दी जाएगी। तो बस अब आनंद सर आपके सामने आएंगे और वो सारी चीज़ें मैथ्स, रीजनिंग और आपका जो भी आपका एसएससी या सीएचएसएल है या एमटीएस है, सभी के बारे में धीरे धीरे एक एक करके बताएंगे। आपको यही सूचना देनी थी। जय हिंद, thank you so much. अब आपको आनंद सर बताएंगे, अच्छे से सुनिए और सारे चीज़ों को अच्छे से देखिएगा।
हाँ जी, देखें जरा, बात करते हैं अब आपके हम, मेरा नाम आनंद कुमार है और हम बात करते हैं अब जो यहाँ पर NTPC के सिलेबस की बात। तो डियर आरआरबी NTPC में आपके पास में जो मैथमेटिक्स है उसके टोटल 30 क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का होगा, तो 30 मार्क्स का आपके पास में होगा। और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग भी आपका 30 क्वेश्चन होगा और इसके साथ साथ आपके पास में जनरल अवेयरनेस के आपके 40 क्वेश्चन होंगे। तो कुल मिलाकर के आपके 100 क्वेश्चन और आपके पास में 90 मिनट का टाइम रहेगा। ये NTPC की मैं बात करता हूं, जिसमें कि आपके पास है स्टेज वन। स्टेज टू में भी सेम चीज रिपीट करते हैं, कॉपी पेस्ट मारते हैं, इससे कट ऑफ निकालते हैं, इसकी कट ऑफ की जो है आगे आ, लेकर के जाकर के फिर इसके बाद हम मेरिट टू कैलकुलेट करते हैं। लेवल टू हमारा आता है, फर्स्ट का जो है मार्क्स कट ऑफ होगा, आप सेकंड राउंड के लिए क्वालिफाई होंगे, लेकिन इसके मार्क्स को आगे काउंट नहीं किया जाएगा, आगे टीयर टू होगा, उस मार्क्स को कंसीडर कर करके सिलेक्शन देंगे, जिसके अंदर भी सब कुछ सेम कॉपी एंड पेस्ट आप कह सकते हैं सेम रहता है। बस वही होता है कि आपके मान लीजिए कि एक सर्कल के बाद एक सर्कल उस पर और मार दिया और कुछ भी नहीं है इसमें। तो आपके पास में अब सवाल यह कि सर हम इसको नब्बे मिनट नब्बे मिनट के अंदर हम सौ क्वेश्चन कैसे करेंगे? आपको बहुत ट्रिक्स, बहुत शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर बताए जाएंगे, आपको पॉइंट वाले मल्टीप्लाई बताए जाएंगे कि आप पॉइंट वाले मल्टीप्लाई किस तरीके से आप कर सकते हो। इस इस तरीके की चीजें, ऐसी ऐसी बातें आपको बताई जाएंगी कि सर इसको कैसे करना है। आपको ये बहुत कैलकुलेशन आपके लिए बहुत आसान होने वाली है, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा सीधा, मैं आपको यहाँ पर दो करता हूं नजर आऊंगा। अभी आप सोच रहे होंगे सर ये कर कैसे रहे हैं। अट्ठाईस और तीन आपके पास में इकतीस और दो, यहां पर मैं आपका 62 करता हूं नजर आऊंगा। तो बहुत हम यहां पर टाइम अपना बचाएंगे। ये सब चीजें बताऊंगा मैं आपको कि कैसे मल्टीप्लाई करना है, कैसे तीन तीन डिजिट के मल्टीप्लाई को आप कैसे चंद सेकंड के अंदर कर सकते हो, स्क्वायर कैसे कर सकते हो, क्यूब कैसे कर सकते हो, हर एक बातों पर यहां पर डिस्कशन होगा। क्लियर है जी? तो हर एक चीज आपको सिखाई जाएगी, टाइम आप अपना आप कैसे बचा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास में ये है कि सर जैसे कि आपके पास में 106 का अगर आपको स्क्वायर ही करना पड़ जाए, ये सब चीजें बताई जाएंगी आपको, तो आपका डायरेक्ट आप कर सकते हो, इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है आपको। क्लियर है जी? तो ये सारी बातें आपको यहां पर क्लियर की जाएंगी। एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे एग्जाम्पल देखें आप, अगर डियर आप यहां पर एक एग्जाम्पल देखें तो यहां पर आप ये पाएंगे जैसे आपके सामने एक क्वेश्चन ही है, एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं। तो अब आपका क्वेश्चन क्या है कि सर एग्जाम के अंदर जैसा क्वेश्चन आप अपने पीछे देख पा रहे हैं उसका सॉल्यूशन आप अपने सामने देख पा रहे हैं कि सर एग्जाम के अंदर अगर इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं तो सर आप जो है हम किस तरीके से 60 मिनट में 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे अगर मैथ्स के क्वेश्चंस इस तरीके से देखने को हमें मिलते हैं। तो डियर स्टूडेंट हमें यही समझना है कि हमें जो है एग्जाम में शॉर्ट ट्रिक से जाना है जिससे कि हर एक क्वेश्चन हमारा 3 सेकंड के अंदर ही हमारे क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व हो जाएं। तो हमें यहां पर इस अप्रोच से एग्जाम के अंदर जाना है। जैसे आप अपने सामने यहां पर देख पा रहे हैं कि अपने क्वेश्चंस को कि यहां पर क्वेश्चंस किस तरीके से आपके पास में है। तो यहां पर अगर आप देखें कि आपके सामने एक क्वेश्चन है, जैसे कि यदि एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से 4 वर्ष में 600 रुपए तथा 8 वर्ष में 900 रुपए हो जाता है, धनराशि क्या है? If a sum becomes 600 rupees in a 4 years and 900 rupees in a 8 years on compound interest, then what will be the sum? तो कोई एक पैसा है जो कि 4 साल में 600 और 8 साल में 900 रुपए हो रहा है, तो पैसा आपने रखा क्या था, कंपाउंड इंटरेस्ट से आपको इंटरेस्ट मिल रहा था। तो डियर स्टूडेंट यहां पर सबसे पहले आप देखेंगे कि ऐसे क्वेश्चनों को आप बिल्कुल ट्रिक से करें, क्योंकि एग्जाम में बहुत लिमिटेड टाइम आपके पास में रहने वाला है, 60 मिनट 100 क्वेश्चन, तो आपका ईच क्वेश्चन 3 से 4 सेकंड के अंदर आपका सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर इस अप्रोच से आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है, मैं आपको सिलेबस में यही चीजें समझाऊंगा कि शॉर्ट ट्रिक से कैसे सॉल्व करते हैं। तो इस अप्रोच से आपको नहीं जाना है। इसका डायरेक्ट आपका एक शॉर्टकट क्या हो सकता था, अब आप देखिएगा एक प्रिंसिपल आपके पास में क्या है, 600 है जो अमाउंट है पहले वाला। तो आप इस अमाउंट को हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी टाइम आपका डबल होता है तो इस अमाउंट को आप जो है पहले वाला अमाउंट को दो बार मल्टीप्लाई कर देते हैं और बड़े वाले अमाउंट को आप जो है डिवाइड कर देंगे, और इस तरीके से आप यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो आप बहुत ईजिली अपना आंसर आप जो है 400 आपके पास में आपका आंसर आया। तो देखिए कितने क्विकली आपने अपना आंसर कर दिया। इस तरीके से जाकर के आपको 400 आंसर निकालने की नीड नहीं है, पेपर में ऐसे आपका टाइम बचेगा। अभी मैं आपको समझा नहीं रहा हूं, समझाऊंगा सिलेबस के अंदर। फिलहाल मैं आपको आप बता रहा हूं कि हमारा अप्रोच क्या रहने वाला है जब हम सिलेबस अपना स्टार्ट करेंगे। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे आप यही एक क्वेश्चन देख लो आप अपने सामने, ये एज से रिलेटेड एक क्वेश्चन तो आपके पेपर में आता ही आता है, जिसमें आपके पास में the ratio of ages of two person is five ratio seven, eight years ago the ratio of their ages was eight ratio thirteen, then what is the present age of the both of them. अब बच्चे इस क्वेश्चन करोगे तो लॉन्ग प्रोसेस हो, तो आपके सामने आपके स्क्रीन पे सॉल्यूशन है ही, लेकिन एग्जाम में हमें इस अप्रोच से नहीं जाना है। एग्जाम में हमें 3 से 4 सेकंड के अंदर क्वेश्चंस को अपने सॉल्व करना है। तो वो 3 सेकंड के अंदर क्वेश्चंस को आप अपने कैसे सॉल्व करेंगे जरा आप उसको समझिएगा। सबसे पहले इस केस को आप ऐसे कर सकते हैं कि आपके पास में ए और बी दो लोग हैं, इनका रेशो क्या है एट रेशो थर्टीन।
क्लियर है? और ये कब का रेशियो, ये आपके पास में इसको मेंशन करना है, ये आपका 18 इयर्स एगो है, ये आपका 18 इयर्स एगो है, ठीक है जी। और अब दूसरे नंबर की बात करें हम, और एक रेशो इसके पास में और है, वो रेशो क्या गिवन आपके क्वेश्चन में देखें तो वो आपके पास में फाइव रेशो सेवन, जो कि प्रेजेंट का रेशो है, फाइव रेशो सेवन, जो कि कहाँ कब का है, जो कि प्रेजेंट का रेशो है आपके पास में। अब सबसे पहले आपको यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन को कभी भी करना है तो आप एक चीज को आपको समझना होगा, ये तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, और फिर भी देखिए आप कैसे कर सकते हैं। रेशो का जो गैप है ना, यहाँ पे दो, दो का गैप है, और यहाँ पर जो आप गैप देख रहे हैं यहाँ पर पांच का गैप है, तो रेशो का गैप सेम होना चाहिए था। तो रेशो गैप अगर सेम नहीं है तो क्या करना पड़ेगा हमें, हमें बहुत सिंपल ही करना है, इसमें कुछ खास नहीं करना है। इस गैप से आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए और उस गैप से आप जो है पांच से आप इसको मल्टीप्लाई कर दें, और आप मल्टीप्लाई करने के बाद क्या रिजल्ट पाएंगे आप, आप देखिएगा ये आपका हो जाएगा सोलह और ये आपका हो जाएगा छब्बीस, और यहाँ पर क्या पाएंगे आप, ये आपके पास हो जाएगा पच्चीस और ये आपका हो जाएगा पैंतीस। क्लियर है जी, समझ गए। अब आप देखिएगा कि इस रेशो से इस रेशो में आने में क्या फर्क पड़ा। आप इस रेशो से इस रेशो पर आए तो इसमें अट्ठारह साल लगे हैं, ठीक है, कि अट्ठारह साल पहले का था तो अब का है। तो अब आपके पास में डिफरेंस कितने का है, इसका नौ का डिफरेंस है। क्लियर है जी। और अगर आप प्रेजेंट एज निकालना चाहते हैं ए का, तो ए का प्रेजेंट एज तो ये क्या बन गया पच्चीस, तो पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए का प्रेजेंट एज पचास, और सेम चीज को पैंतीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी का प्रेजेंट एज सत्तर। तो आप इस केस को डायरेक्ट जा सकते थे, तो किसी भी तरीके से आपको एक्स सेलेक्ट करने की नीड नहीं थी यहाँ पर। तो मैं और भी कुछ एग्जाम्पल आपके सामने रख रहा हूं, जैसे देखिएगा एक क्वेश्चन आपके सामने है। ऐसे सवालों को आपको आपके पेपर में आएंगे, हर सवाल आपके ऐसे ही रहेंगे, लेकिन हर सवाल में शॉर्टकट होता है, हर सवाल को चार सेकंड के अंदर पांच सेकंड के अंदर किया जा सकता है। तो पेपर में हमें इस अप्रोच से बिल्कुल भी नहीं जाना है, लेकिन हाँ आपके नॉलेज के लिए, आपके अवेयरनेस के लिए चीजें मैं चर्चा करूंगा, लेकिन ये भी साथ में बताऊंगा कि पेपर में आपको जो है किस अप्रोच को लेकर चलना है। सेम क्वेश्चन आप ऐसे भी लेकर चल सकते थे कि अगर आपके पास में if a sum of money becomes four times itself in three years at a compound interest, then in how many years will it become sixty four times of itself at the same rate of interest. तो ऐसे क्वेश्चंस को आप किस तरीके से कर सकते हैं। देखिए बाइलिंगुअल कंटेंट रहेगा हमारा, हिंदी इंग्लिश दोनों में कंटेंट रहेगा, दोनों में मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो यहां पर अगर आप देखेंगे कि आपका पैसा जो है तीन साल में कितना हो रहा है, चार गुना हो रहा है। तीन साल में पैसा कितना हुआ डियर आपका, तीन साल में आपका पैसा फोर टाइम्स हुआ है, ठीक है जी। आपको चाहिए सिक्सटी फोर टाइम्स। तो अब आप खुद सोचो कि फोर के ऊपर पावर क्या यूज करो जो सिक्सटी फोर बन जाए। पहले फोर टाइम्स हो रहा था और आपको चाहिए सिक्सटी फोर टाइम्स, तो क्या पावर यूज करेंगे आप? तो आपके माइंड में आ गया सर पावर थ्री यूज करेंगे। और पहले कितना टाइम ले रहा था आपका पैसा, तीन साल का टाइम ले रहा था, तो तीन साल से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ साल आपका डायरेक्ट आंसर आ गया। तो कुछ तो करने की नीड ही नहीं है आपके सवाल में, तो इस प्रोसेस पे जाने की कोई जरूरत नहीं है। हम पेपर में इस मेथड से अगर आप जाओगे तो नहीं होगा। यही चीज तो समझाने वाली चीज है, यही तो सीखने वाली चीजें है। अदरवाइज ये सॉल्यूशन तो आपको बुक में ही मिल जाएंगे, बट आपको जो क्लासेस में जो चीजें आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेंगी वही ये शॉर्ट ट्रिक आपको मिलेगा।
और भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस को अगर आपको करना है कि the average of the eight consecutive natural number is sum, पता नहीं एवरेज क्या है, if the next ten numbers are included then the average will be increase by how much. कुछ करना ही नहीं है, बस आपको जितना नंबर इंक्रीज कर रहे हो उसको आप हाफ कर दिया करो तो आपका जो है पांच आपका एवरेज इंक्रीज हो जाएगा। ये तो हम कोर्स में समझेंगे इसका लॉजिक क्या है, लेकिन फिलहाल आप समझिएगा कि टाइम कैसे बचाएंगे पेपर में हम। पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत उनसठ है, तो सबसे बड़ी संख्या क्या है? तो there are five consecutive odd number, clear है? तो कंसेक्यूटिव ऑड नंबर का मतलब आप जानते ही हैं कि कंसेक्यूटिव ऑड नंबर क्या होगा, लगातार, वो मैं आपको बताऊंगा। चलिए पहले हमें नहीं मालूम कि वो कौन से फाइव ऑड नंबर है, वो ये रहे, बट कंसेक्यूटिव है तो गैप इक्वल मिलेगा, ये भी मैं जानता हूं। जब भी गैप इक्वल होता है तो एवरेज कहाँ होता है, एवरेज मिडल में होता है, तो यहाँ पर एवरेज मिडल में होगा। और आपका दो दो का गैप होता है कंसेक्यूटिव, ये बात मैं आपको क्लियर करूंगा। तो लार्जेस्ट नंबर अगर आपसे पूछ रहा है तो सिक्सटी थ्री आंसर मार्क करेंगे आप। तो इस तरीके से आप जो है बहुत सारी चीजों को बहुत इजीली आप यहां पर अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो यहां पर हम इस अप्रोच को लेकर के चलेंगे डियर स्टूडेंट। आपके पास में सीजीएल, ये खैर सीएचएसएल को भी कवर करेंगे हम इसी तरीके से, और आने वाले सभी कोर्सेज को हम पूरे कोर्स में हर एक क्वेश्चन में आपको शॉर्टकट दिखाऊंगा। हर एक कोर्स में आपको इवन कैलकुलेशंस पे, पे भी हम काम करेंगे आपके साथ में। जैसे 68 मल्टीप्लाई बाय 62, यहाँ बच्चे मल्टीप्लाई करने में टाइम ले जाते हैं, टाइम लेने की जरूरत ही नहीं है कि 6 से नेक्स्ट नंबर 7 होता है तो 42 हो गया और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास में 16 हो गया। जब आपका यूनिट डिजिट का सम 10 आता है तब आप ये अप्लाई कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारी चीजें आपके सामने जो आएंगी कि अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, तो ये 8 को इसमें ऐड कर दो तो 120 आया और 8 को इस 12 से मल्टीप्लाई कर दो तो 96 आया। तो इस तरीके की हम कैलकुलेशन में आप मल्टीप्लाई में अपना टाइम कैसे सेव करें, उन हर एक चीजों पर हम फोकस करेंगे। क्लियर है जी? ठीक है।